नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों, उत्तराखंड में यहाँ पे अपर पीसीएस की वैकेंसी आ चुकी है। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग यानी यूकेपीएससी के माध्यम से आज यानी 10 अगस्त को फिर से एक नई विज्ञप्ति जारी की गई है, टोटल 224 पदों पर, और ये भर्ती है अपर पीसीएस की। अब देखते हैं इसमें कौन-कौन से पद हैं, पूरी डिटेल्स जानेंगे इस वीडियो में इस वैकेंसी के बारे में। और आपको बता दें, अ, कल आपको जो, अ, विज्ञप्ति के बारे में बताया था वो लोअर पीसीएस की वैकेंसी थी, जिसमें टोटल 190 पदों पर विज्ञापन जारी किया गया था यूकेपीएससी के माध्यम से। और आज ये अपर पीसीएस की वैकेंसी जारी कर दी गई है, जिसमें टोटल 224 पदों पर विज्ञापन जारी किया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो, उत्तराखंड सम्मिलित राज्य सिविल प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2021, विज्ञापन प्रकाशन की तिथि है 10 अगस्त। और आज से ही आप यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हो वहाँ पे यूकेपीएससी की, और वहाँ से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। और ऑनलाइन आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है वो है यहाँ पे 30 अगस्त 2021, और परीक्षा शुल्क जमा करने की भी अंतिम तिथि क्या है, 30 अगस्त 2021, रात्रि का समय यहाँ पे, ठीक है, रात तक आप जमा कर सकते हो। अब जानते हैं यहाँ पे प्रत्येक, अ, यहाँ पे कौन-कौन से पद हैं इसमें निकले हुए और किन-किन पदों में, अ, कितने कितने यहाँ पे रिक्तियाँ यानी पोस्ट हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिक्तियों का, अ, विभागवार विवरण निम्नवत है और रिक्तियों की संख्या घटाई या बढ़ाई भी जा सकती है। तो देखो यहाँ पे पुलिस उप-, उपाधीक्षक में यहाँ पे ये, अ, होम डिपार्टमेंट में यानी गृह विभाग में है। टोटल जो वेतन, अ, जो वो देखो वेतनमान यहाँ पे 56,000 से लेकर 1,77,000 तक, और रिक्तियों की संख्या है टोटल पुलिस उपाधीक्षक में 10। उसके बाद वित्त अधिकारी में है, वित्त विभाग में है, वित्त अधिकारी में है टोटल 18 पद, और वेतनमान आप देख सकते हो 56 से लेकर 1,77,000 है। और यहाँ पे कैटेगरी वाइज यहाँ पे बांटा गया पदों को, तो आप देख सकते हो यहाँ पे। उसके बाद तीसरा यहाँ पे सहायक संभागीय परिवहन अधिकारी, जिसमें टोटल 11 पोस्ट है। उसके बाद है सहायक निदेशक उद्योग प्रबंधन, इसमें 17 पोस्ट है। जिला पूर्ति अधिकारी 4 पोस्ट है। अब देखो यहाँ पे बहुत सारे अभ्यर्थी ये पूछते हैं कि हम कितनी पोस्ट के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। देखो जितनी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो सारी पोस्ट के लिए अपने आप वहाँ पे एलि-, अ, क्या हो जाएगा, अप्लाई हो जाएगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ पे जितनी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल होंगे। अभी देखते हैं कि एलिजिबिलिटी क्या है, यानी योग्यता क्या क्या मांगी गई है, वो सारी चीज़ें देखेंगे तब आपको पता यहाँ पे चल जाएगा। उसके बाद उप, उप संभागीय विपणन में है 3 पद, खंड विकास अधिकारी के हैं 28 पद ग्राम विकास विभाग के अंतर्गत। सहायक निबंधक के हैं यहाँ पे 7 पद और सहायक श्रमायुक्त के हैं 2 पद, सहायक निदेशक के हैं 4 पद। वेतनमान आप देख सकते हो, ठीक है, सबका लगभग 56,000 से लेकर है और 1,77,000 के बीच है। उसके बाद सहायक गन्ना आयुक्त के हैं 1 पद, उप शिक्षा अधिकारी के हैं 31 पद।
सहायक निदेशक के तीन पद हैं, सहायक निदेशक के चार पद हैं संस्कृत शिक्षा विभाग में। जिला पर्यटन विकास के हैं एक पद। तो यहाँ पे पदों का विवरण आप यहाँ पे पूरा देख सकते हैं, काफ़ी इसमें पद हैं और काफ़ी देखो अलग अलग विभाग में अलग अलग यहाँ पे पद बांटे गए हैं और टोटल ये है कितने पद हैं, 224 पद। तो अपर पीसीएस में उत्तराखंड में 224 पदों पर विज्ञापन जारी कर दिया गया है। बहुत सालों से इंतजार कर रहे थे उत्तराखंड के अभ्यर्थी, कई सालों से पीसीएस की भर्ती यहाँ पे नहीं आई थी, तो अब जाके यहाँ पे लोअर पीसीएस के 190 पदों पर और अपर पीसीएस के 224 पदों पर विज्ञापन जारी कर दिया गया है। अब देखो उपरोक्त पदों हेतु अनिवार्य शैक्षिक अर्हता, ठीक है, उपरोक्त जितने भी पद है, जितने भी पदों के बारे में बताया, यानी जो टोटल 224 पद हैं उनके लिए अर्हता यहाँ पे दी गई है, लगभग सभी के लिए समान है। तो जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता है जो होनी ही होनी चाहिए वो है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की किसी विद्या में स्नातक उपाधि या उसके समकक्ष सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कोई अन्य अर्हता। तो बोलने का मतलब ये है यहाँ पे कि जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता जो होनी ही होनी चाहिए वो है किसी भी स्ट्रीम में, किसी भी सब्जेक्ट में आपका स्नातक यानी ग्रेजुएशन होना जरूरी है। आपका बीएससी हो, आपका बीए हो या बीकॉम हो, तो आप यहाँ पे मतलब आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम में, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद जो अधिमानी अर्हता है, अधिमानी अर्हता जिसके पास होगी उसको वरीयता दी जाएगी, यानी अगर दूसरे के पास वो अधिमानी अर्हता नहीं है, वो एलिजिबिलिटी नहीं है, तो आपको आ, क्या मिलेगा, वेटेज मिल सकता है आपको, या आपको उसके सापेक्ष क्या मिलेगा, वरीयता दी जाएगी। तो क्या है अधिमानी अर्हता? अन्य बातों के समान होने पर ऐसे अभ्यर्थियों को सीधी भर्ती के मामले में अधिमान दिया जाएगा। तो एक तो है प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की न्यूनतम अवधि तक सेवा की हो, या राष्ट्रीय कैडेट कोर का बी सर्टिफिकेट, ठीक है। यहाँ पे एनएसएस नहीं मांगा गया है, यहाँ पे मांगा मांगा गया है एनसीसी। तो एनसीसी का यदि आपका बी सर्टिफिकेट है तो आपको वरीयता दी जाएगी या वेटेज आपको दिया जाएगा दूसरे के कंपेयर में जिसके पास एनसीसी नहीं होगा या दो साल का प्रादेशिक सेना में सेवा नहीं की हो। देखो ये पुलिस उपाधीक्षक यानी गृह विभाग के लिए अनिवार्य शैक्षिक अर्हता थी, ठीक है। एलिजिबिलिटी जो थी ये कौन से पद के लिए थी, पुलिस उपाधीक्षक के लिए, ठीक है, जो होम डिपार्टमेंट के अंतर्गत है। अभी हम यहाँ पे जानेंगे प्रत्येक के बारे में, यहाँ पे अलग अलग दी गई है वैसे। तो देखो पुलिस उपाधीक्षक पद हेतु फिजिकल भी यहाँ पे मांगा गया है, तो अभी यहाँ पे बिंदु नंबर पाँच पे दिया गया है फिजिकल, तो उसके बारे में आपको बताएंगे अभी फिजिकल क्या मांगा गया है पुलिस उपाधीक्षक में। अब देखो जो वित्त अधिकारी है, वित्त विभाग, उसमें क्या है यहाँ पे शैक्षिक अर्हता, तो वो है जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता है वो है भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की या राज्यपाल द्वारा इस प्रयोजन के लिए मान्यता प्राप्त किसी अन्य विश्वविद्यालय की स्नातक उपाधि। तो इसमें भी स्नातक उपाधि है और साथ ही साथ अधिमानी अर्हता भी वही है, प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की सेवा या एनसीसी का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए।
उसके बाद सहायक जो संभागीय परिवहन अधिकारी है परिवहन विभाग, इसमें भी जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता है इसमें भी सेम है, स्नातक होना जरूरी है और अधिमान्य अर्हता सब में लगभग समान है। उसके बाद सहायक निदेशक उद्योग प्रबंधन सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम विभाग में भी वही है, क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए और अधिमानित शैक्षिक अर्हता इसमें भी लगभग वही है। सिर्फ क्या है, व्यावसायिक प्रशासन में अगर स्नातकोत्तर की उपाधि है तो उसको क्या है यहाँ पे ज़्यादा वरीयता प्रदान की जाएगी। बाकी जिला पूर्ति अधिकारी में भी सेम वही सिचुएशन है। उप संभागीय विपणन अधिकारी में भी भारत में द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय की या उसके समकक्ष क्या होना चाहिए, स्नातक की उपाधि अवश्य होनी चाहिए। और देवनागरी लिपि का भी क्या होना चाहिए, हिंदी का भी अच्छा ज्ञान होना चाहिए उप संभागीय विपणन अधिकारी के पास। और अधिमानी अर्हता सबकी लगभग सेम है। खंड विकास अधिकारी की देख लेते हैं क्या है एलिजिबिलिटी। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे भी क्या मांग गया है, मान्यता दी गई हो या घोषित किया गया हो केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विदेशी विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि। देखो या तो भारत द्वारा विधि द्वारा स्थापित कोई विश्वविद्यालय है उससे स्नातक होना चाहिए, या केंद्र सरकार ने कोई अगर बाहर का कॉलेज भी मान्यता जिसको दे रखी है उससे भी आपकी क्या है ग्रेजुएशन है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। और अधिमानी अर्हता लगभग सभी की सेम है। बाकी लगभग सभी की क्या है यहाँ पर ग्रेजुएशन ही मांगा गया है सभी के लिए, ठीक है। सहायक श्रमायुक्त विभाग, इसमें भी लगभग क्या मांगा गया है, देखो जो सहायक श्रमायुक्त है श्रम विभाग है, इसमें थोड़ा अलग है। इसमें जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता है वो होनी चाहिए। सहायक श्रम आयुक्त के पद हेतु अभ्यर्थी के पास भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, वाणिज्य, विधि यानी लॉ, ठीक है, श्रम संबंध, श्रम कल्याण, श्रम विधि, समाज कार्य कल्याण, व्यापार प्रबंध, कार्मिक प्रबंध विषयों में से किसी एक विषय के साथ स्नातक उपाधि अवश्य होनी चाहिए। तो जो सहायक श्रमायुक्त है इसके लिए वही अभ्यर्थी अप्लाई कर पाएंगे जिनके पास इन सब्जेक्टों में क्या हो, स्नातक की उपाधि उनके पास होनी चाहिए। और यहाँ पे अधिमानी अर्हता में क्या है, यहाँ पे देखो यहाँ पे एनएसएस का भी मांगा गया है, ठीक है। एनएसएस बी और सी यदि आपके पास है तो आपको यहाँ पे वेटेज मिलेगा, और एनसीसी अगर है आपके पास बी और सी तो भी आपको यहाँ पे वेटेज दिया जाएगा। उसके बाद सहायक निदेशक कारखाना, इसमें भी क्या है आपका, देखो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता क्या है, इसमें होना चाहिए किसी भी विश्वविद्यालय से मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में स्नातक उपाधि, ठीक है। तो मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल में जिसकी स्नातक उपाधि है वो यहाँ पे सहायक निदेशक कारखाना का फॉर्म यहाँ पे भर सकता है। उसके बाद जानते हैं सहायक गन्ना आयुक्त, तो इसमें देखो किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से कृषि में स्नातक उपाधि, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एग्रीकल्चर में मांगा गया है ग्रेजुएशन। तो हर किसी उसमें मतलब काफ़ी अलग अलग ऐसे पद भी हैं जिनमें सिर्फ ग्रेजुएशन ही नहीं मांगा गया है, बल्कि एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, देखो स्नातक तो सभी में मांगा गया है, लेकिन कुछ पद यहाँ पे ऐसे हैं जिनमें एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में क्या मांगा गया है, स्नातक मांगा गया है। तो आपको अच्छे से यहाँ पे देख लेना है और उस हिसाब से अपना फॉर्म वहाँ पे भरना है।
अब देखो यहाँ पे उप शिक्षा अधिकारी या स्टाफ ऑफिसर के लिए क्या मांगी गई है अनिवार्य शैक्षिक अर्हता, तो इसमें मांगा गया है किसी विश्वविद्यालय से परास्नातक की उपाधि आपके पास होनी चाहिए, यानी पीजी की उपाधि आपके पास होनी चाहिए, एमएससी, एमए, एमकॉम किसी भी सब्जेक्ट से पीजी की उपाधि आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। और उसके बाद अधिमानी, तो खैर वही अधिमानी देखो भारत में भी द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय अगर शिक्षा शास्त्र में स्नातक प्रशिक्षण कर रखा है, देखो बीएड जिसने कर रखा है उसको यहाँ पे क्या दी जाएगी, अधिमानी अर्हता दी जाएगी, यानी वरीयता प्रदान की जाएगी। तो जिसने बीएड कर रखा है शिक्षा शास्त्र में, ठीक है, और साथ साथ वही प्रादेशिक प्रादेशिक सेना में दो साल की सेवा और एनसीसी यहाँ पे बी सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद सहायक निदेशक में यानी मत्स्य जो पशुपालन विभाग में जो वैकेंसी है उसमें क्या होनी चाहिए अनिवार्य शैक्षिक अर्हता, तो एक तो ये है कि यहाँ पे मत्स्य विभाग की ये भर्ती है तो मत्स्य पालन में विशेषज्ञता के साथ प्राणी विज्ञान में एमएससी, ठीक है, प्राणी विज्ञान में क्या यानी बॉटनी में एमएससी होनी चाहिए। उसके बाद Central Institute of Fisheries Education Mumbai में द्विवर्षीय डिप्लोमा के साथ रसायन विज्ञान, प्राणी विज्ञान और वनस्पति विज्ञान यानी जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री विषय के साथ बीएससी होना अत्यावश्यक है। और तीसरा है गोविंद वल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय से मत्स्यिकी विज्ञान में चार वर्षीय स्नातक पाठ्यक्रम भी होना चाहिए। तो ये तीनों यहाँ पे अनिवार्य शैक्षिक अर्हता यहाँ पे दी गई, ठीक है। अब तीनों में से एक आपके पास होना चाहिए, ठीक है। लास्ट में आप देख सकते हो अथवा, यानी या तो आपके पास ये होना चाहिए या ये वाली आपके पास उपलब्धि होनी चाहिए या ये वाली। तो जो जिसके पास इन तीनों में से एक उपलब्धि हो, जिसके पास इन तीनों में से एक डिग्री हो, वो यहाँ पर सहायक निदेशक यानी मत्स्य पशुपालन विभाग में फॉर्म यहाँ पे डाल सकता है। उसके बाद सहायक निदेशक की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होना चाहिए, जो अनिवार्य शैक्षिक अर्हता है वो है भारत में भी द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से प्राच्य भाषा संस्कृत में आचार्य और साथ साथ किसी विश्वविद्यालय से शिक्षा शास्त्री बीएड उपाधि होनी जरूरी है। उसके बाद जिला पर्यटन विकास अधिकारी, तो इसमें भी क्या है, एक तो आपके पास क्या होना चाहिए, किसी भी विश्वविद्यालय से पर्यटन या होटल या मैनेजमेंट, होटल मैनेजमेंट, ठीक है, या सामूहिक संचार में स्नातक की उपाधि आपके पास होनी चाहिए। और दूसरा क्या है, हिंदी अंग्रेजी भाषा पढ़ने लिखने और बात करने का पूर्ण आपके पास क्या होनी चाहिए, क्षमता होनी चाहिए। तो आप जिला पर्यटन विकास अधिकारी का यहाँ पे फॉर्म भर सकते हो। उसके बाद प्रचार अधिकारी का यहाँ पे पर्यटन विभाग में, तो इसमें भी क्या है, किसी विश्वविद्यालय से जनसंपर्क, पत्रकारिता, सामूहिक संचार में ग्रेजुएशन की उपाधि के पास होनी चाहिए और हिंदी अंग्रेजी का आपको अच्छा खासा ज्ञान होना चाहिए। तो यहाँ पे देख सकते हो आप अलग अलग, तो आपको वैसे जब आप आप फॉर्म भरोगे तो आप अपनी पूरी डिटेल्स वहाँ पे अपने डालना, जो भी आपके पास क्या है जो भी आपके पास एलिजिबिलिटी है तो वहाँ पे अपने आप आ जाएगी आप किस किस फॉर्म को यहाँ पे डाल सकते हैं। वैसे इसका पूरा पीडीएफ दे दूंगा मैं टेलीग्राम में, लिंक आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप इसका एक बार पीडीएफ डाउनलोड कीजिए और एक बार खुद ज़रूर चेक कीजिए कि आप किस किस पोस्ट के लिए यहाँ पे एलिजिबल हैं। देखो शारीरिक मापदंड ये किसके लिए है, जो क्या है अभी आपको ऊपर बताया था, जो गृह विभाग में पुलिस उपाधीक्षक की जो वैकेंसी है उसके लिए है सिर्फ ये, ठीक है, फिजिकल। देखो पुलिस उपाधीक्षक उत्तराखंड पुलिस सेवा नियमावली इतने के तहत ये शारीरिक मापदंड है। तो जो हाइट होनी चाहिए सामान्य वर्ग और अन्य वर्ग की वो होनी चाहिए एक सौ सड़सठ पॉइंट सेवन सेंटीमीटर, ये पुरुष अभ्यर्थियों के लिए है, जबकि महिलाओं के लिए होनी चाहिए एक सौ बावन सेंटीमीटर। अनुसूचित जनजाति के लिए होनी चाहिए एक सौ साठ सेंटीमीटर और एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर अनुसूचित जनजाति महिलाओं के लिए। और पर्वतीय क्षेत्रों के लिए जैसे कि पाँच सेंटीमीटर की छूट दी जाती है, तो पर्वतीय क्षेत्र जिनके पास पर्वतीय सर्टिफिकेट है उनकी हाइट होनी चाहिए एक सौ बासठ दशमलव सिक्स सेंटीमीटर और महिलाओं का जो पर्वतीय है उनकी एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर। अब सीने की माप ये केवल पुरुषों के लिए है, तो सीने की माप जो होनी चाहिए अनुसूचित जनजाति और पर्वतीय क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए होनी चाहिए छिहत्तर दशमलव पाँच सेंटीमीटर बिना फुलाए, तो ये फुलाने पर होनी चाहिए इक्यासी दशमलव पाँच सेंटीमीटर। और सामान्य और अन्य अभ्यर्थियों के लिए चाहिए बिना फुलाए अठहत्तर दशमलव आठ सेंटीमीटर और फुलाने पर चाहिए तिरासी दशमलव आठ सेंटीमीटर। तो ये फिजिकल रिक्वायरमेंट है पुलिस उपाधीक्षक भर्ती के लिए। और शारीरिक वजन केवल महिलाओं के लिए चाहिए न्यूनतम पैंतालीस किग्रा। उसके बाद आंख का भी यहाँ पे मांगा गया है सिक्स बाई सिक्स, ठीक है, और दूसरी आंख है सिक्स बाई नाइन, तो इससे कम दृष्टि नहीं होनी चाहिए भाई, कोई भी वर्णांता वगैरह कोई भी रोग ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर हम आयु की बात करें तो आयु की गणना की जाएगी एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से। अभ्यर्थी की आयु एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस को न्यूनतम इक्कीस वर्ष होनी चाहिए, ठीक है, यानी अधिकतम और अधिकतम कितनी होनी चाहिए बयालीस वर्ष। तो इक्कीस से बयालीस वर्ष यहाँ पे मांगा गया है आयु और गणना की जाएगी एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस से। तो यहाँ पे दिया भी गया है कि अर्थात अभ्यर्थी का जो जन्म है वो दो जुलाई उन्नीस सौ सेवेंटी नाइन से पहले का नहीं होना चाहिए और एक जुलाई दो हज़ार के बाद का उसका जन्म नहीं होना चाहिए। जिसका जन्म दो जुलाई दो हज़ार को है वो इस फॉर्म को नहीं डाल सकता है। कितना होना चाहिए, एक जुलाई दो हज़ार के बाद का जन्म नहीं होना चाहिए और दो जुलाई उन्नीस सौ सेवेंटी नाइन का इससे पहले का जन्म नहीं होना चाहिए। तो इस बीच अगर आपका जन्म यानी इक्कीस से बयालीस वर्ष आपकी एज हो जाएगी और आप इस सभी पदों के लिए जिसके लिए आप एलिजिबल हो उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी शुल्क आप देख सकते हो यहाँ पे अनारक्षित वर्ग के लिए एक सौ छिहत्तर है और उत्तराखंड अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए यहाँ पे छियासी है, ओबीसी वालों के लिए एक सौ छिहत्तर है यहाँ पे और ईडब्ल्यूसी वालों के लिए एक सौ छिहत्तर, शारीरिक दिव्यांग के लिए यहाँ पे छब्बीस रुपये शुल्क है और उत्तराखंड राज्य में संचालित जो क्या है अनाथ बच्चे हैं उनके लिए कोई शुल्क यहाँ पे नहीं है। उसके बाद अगर एग्जाम पैटर्न की बात करें तो आपको पता है कि जो अपर पीसीएस का एग्जाम होता है उसमें दो एग्जाम होते हैं, एक पहले प्री होगा प्रारंभिक परीक्षा, तो इसमें वस्तुनिष्ठ प्रकार के यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसमें भी दो पेपर बनेंगे, ठीक है। जो अपर पीसीएस है उसमें दो प्री एग्जाम होंगे आपके, एक होगा सामान्य अध्ययन का जनरल स्टडी का डेढ़ सौ अंकों का और समय दो घंटे का, पूर्णांक है डेढ़ सौ का। जबकि जो दूसरा होगा वो होगा जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट यानी सामान्य बुद्धिमत्ता परीक्षण, ये सौ अंकों का होगा, इसमें डेढ़ सौ का आपका पूर्णांक होगा और ये भी दो घंटे का, ठीक है। तो कुल यहाँ पे चार घंटे का समय दिया जाएगा, तीन सौ ये तीन सौ अंकों का ये क्या है पेपर है टोटल, ठीक है। दो इसमें पार्ट्स है ना, तो जो प्री एग्जाम है उसमें टोटल तीन सौ अंकों का पेपर होगा और चार घंटे का समय दिया जाएगा। अब देखो यहाँ पे एक और बात आपको ध्यान रखनी है कि प्रारंभिक परीक्षा में द्वितीय प्रश्न पत्र यानी सामान्य बुद्धिमत्ता परीक्षण अर्हकारी प्रकृति का होगा, जिसमें समस्त श्रेणी के अभ्यर्थियों को न्यूनतम तैंतीस परसेंट अंक लाना अनिवार्य है। तो जो ये सेकंड पेपर है इसमें तैंतीस परसेंट अंक लाना अनिवार्य है, तभी आप क्वालिफाई माने जाओगे। उसके बाद यहाँ पे लगेगी मेरिट और तब जाके आपका नाम आएगा इसके लिए मुख्य परीक्षा के लिए। मुख्य परीक्षा का देख लेते हैं एग्जाम पैटर्न। तो यहाँ पे टोटल सात सब्जेक्ट दिए गए हैं, जिसमें पहला प्रश्न पत्र है लैंग्वेज यानी भाषा का तीन सौ अंकों का तीन घंटे का समय। उसके बाद दूसरा है भारत का इतिहास, राष्ट्रीय आंदोलन, समाज एवं संस्कृति, दो सौ अंकों का है, तीन घंटे का। तृतीय प्रश्न पत्र है इंडियन पॉलिटी से और सोशल जस्टिस से। चौथा यहाँ पे भारत और विश्व का भूगोल। पांचवा प्रश्न पत्र है आर्थिक एवं सामाजिक विकास यानी इकोनॉमिक्स। और छठा है यहाँ पे जनरल साइंस एंड टेक्नोलॉजी। और सातवां यहाँ पे जनरल एप्टीट्यूड एंड एथिक्स। तो टोटल यहाँ पे पंद्रह सौ अंकों का ही क्या है पेपर होगा मेंस में। और सभी प्रश्न पत्र अनिवार्य है यहाँ पे सभी के लिए। भाषा प्रश्न पत्र में न्यूनतम पैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा, ये भी आप यहाँ पे नोट कर सकते हैं। और उसके बाद होगा आपका इंटरव्यू। इंटरव्यू होगा टोटल दो सौ अंकों का। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे ये एग्ज़ाम जब शुरू होगा तो इस प्रकार से एग्ज़ाम यहाँ पे होगा। पूरी यहाँ पे प्रक्रिया आपको बता दी गई है। उसके बाद देखिए सिलेबस है, ठीक है। तो सिलेबस ये है, क्या है आपका, ये प्री एग्ज़ाम का है, प्रथम प्रश्न पत्र का, और पूरा सिलेबस दिया गया है इसी में, ठीक है। तो आपको लिंक दिया जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस पीडीएफ का, और वहाँ से आप इसका सिलेबस भी देख सकते हो अच्छे से। और एक बार पूरी पीडीएफ आपको अच्छे से स्टडी करनी है और देखना आप किस किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो, और उसके बाद अपना फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हो। तो आशा करते दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई और जो इसके लिए एलिजिबल हैं ज़रूर आप अपना फॉर्म भरिए, ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। और कई सालों बाद वैसे भी ऐसा मौका आया है उत्तराखंड में कि उत्तराखंड में पीसीएस की वैकेंसी आई है, तो ज़रूर आप अप्लाई ज़रूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।